जय हिंद दोस्तों, I hope सारे शेयर बिल्कुल ही बढ़िया होंगे। तो भाई आज एक ऐसे क्वेश्चन का आंसर करने वाला हूं जिसका हर किसी को बेसब्री से इंतजार है कि 10 लाख रुपए के अंदर मुझे कौन सी बेस्ट कार मिलेगी। इतने सारे ऑप्शंस अवेलेबल हैं, आजकल लोग इतने कंफ्यूज हो चुके हैं, वो सिडैन को, माइक्रो एसयूवी को, कॉम्पैक्ट एसयूवी को, सबको मिक्स कर ले रहे हैं। तो यहां पर मैं आपको बताऊंगा, देखो माइक्रो एसयूवी का टॉप मॉडल चला जाता है 10 लाख रुपए तक, ठीक है, और जो कॉम्पैक्ट एसयूवी है उसका बेस मॉडल स्टार्ट होता है 9 लाख रुपए तकरीबन से, नौ साढ़े नौ से। तो अब आपको करना क्या है, 10 लाख रुपए में कौन सी बेस्ट कार आपको मिलेगी। तो पहले स्टार्ट करता हूं मैं छोटी कार से, क्योंकि इसके बहुत मल्टीपल आंसर हैं। उन मल्टीपल आंसर में से ही ना आपका एक क्वेश्चन छुपा हुआ है, तो वीडियो को एंड तक देखना ताकि भाई कोई दिक्कत ना आए, जब लोन भरो तो खुशी हो, टेंशन ना हो माथे पे, कोई शिकंज ना हो। सबसे पहले बात करते हैं Tata Punch की। क्या 10 लाख रुपए लगाकर Tata Punch लेनी चाहिए? देखो अगर आप 10 लाख रुपए लगाकर Tata Punch ले रहे हो तो नो डाउट आपको सारे फीचर्स मिल जाएंगे वहां पे, पर ये रिकमेंडेड चीज नहीं है। देखो अगर तो आपको ड्राइविंग कम ही आती है, आपने नया नया ही शुरू करा है और आपको कोई फर्क नहीं पड़ता कि कार लॉन्ग टर्म चलेगी या नहीं चलेगी, 7 साल 10 साल, आपका कोई ऐसा पर्पस ही नहीं है, आप बस कार ले रहे हो, आपका बजट ठीक ठाक रहता है, आपको टाइम पास करना है, कार सीखनी है, आगे मूव ऑन करना है, तो हाँ 10 लाख रुपए लगाकर आप पंच ले लो। यहां पर जो इस टक्कर की जो दूसरी कार मुझे लगती है वो मैं hyundai exter की बात करूंगा। Exter आपका 7-8 साल तक निकाल सकती है क्योंकि उसका इंजन काफी ज्यादा स्मूथ हो जाता है। तो अगर आप कोई ऐसे शख्स हो जिसको इंजन की थोड़ी नॉलेज है, रिफाइंड इंजन चाहिए, तो कम बजट में आपको Exter मिल जाएगी। इसका एसएक्स वेरिएंट आता है जो आपको sunroof, wireless charging, 360 camera, dash cam सब कुछ दे देगा आपको 10 लाख रुपए वाला जो वेरिएंट होता है। तो ये कार फिर भी थोड़ी सी वैल्यू फॉर मनी हो जाती है। पर एक बात आपको याद रखनी है, अगर आपका फोकस सेफ्टी पे बहुत ज्यादा है कि आपको बिल्ड हैवी चाहिए तो पंच आपकी चॉइस बनेगी, ना कि Exter. Exter में आपको इंजन अच्छा मिलेगा, पंच में आपको इंजन अच्छा नहीं मिलेगा, रिफाइंड इंजन नहीं मिलेगा, 3 सिलेंडर वाला मिलेगा। जब मैं कहता हूं कि इंजन अच्छा नहीं मिलेगा, इसका मतलब यह है दोस्तों कि पंच के इंजन की पावर बहुत अच्छी है, पर हल्की सी वाइब्रेशन फील होगी आपको, गियर शिफ्टिंग में थोड़ा सा इजीनेस नहीं होगी। तो यहां पर आपको कंपैरेटिवली Exter में वो चीज अच्छी मिल जाती है। अब आगे बढ़ते हैं, क्या आपको Fronx लेनी चाहिए 10 लाख रुपए के अंदर? डेफिनेटली आप उसे कंसिडर कर सकते हो क्योंकि वो भी कॉम्पैक्ट एसयूवी की श्रेणी में आता है। Fronx क्या कर रहा है, आपको एक एवरेज बिल्ड क्वालिटी दे रहा है जो कि आपकी बलेनो से ऊपर चली जाती है, और वहां पर आपको 1.2 लीटर का काफी रिफाइंड इंजन मिल जाता है, 1200 सीसी का, न्यू लुक मिल रही है, बिल्कुल ही बहुत ही एक्सट्रीम न्यू लुक है। Maruti के हिसाब से तो बिल्कुल ही नई गाड़ी है वो, उससे नहीं तो कुछ है ही नहीं। तो यहाँ पर लुक वाइज बहुत प्यारी है, रोड प्रेजेंस काफी अच्छी है। तो यस, वहां पर आप 9-10 लाख रुपए लगाकर वो कार ले सकते हो। क्या उस कार के ऊपर 12-13 लाख रुपए लगा के टॉप वेरिएंट पे टर्बो जाना चाहिए? तो मैं वो रेकमेंड नहीं करता, उस केस में आप दूसरी कार्स पे मूव ऑन कर लो। अब बात करते हैं कि 10 लाख रुपए लगाकर Brezza किसे लेनी है। देखो अगर आप Brezza लेते हो ना, इंजन सबसे ही मेन फैक्टर है उसका ओवरऑल में, पहली चीज। इंजन के अलावा जो दूसरी चीज उसकी काफी अच्छी है वो जाती है उसकी लुक। तीसरे नंबर पे मैं रखूंगा बिल्ड क्वालिटी को। तो यहां पर अगर आपको इंटीरियर अच्छे नहीं चाहिए, क्योंकि अंदर से तो आप ही देख रहे हो, सोसाइटी तो बाहर से ही देखेगी, आप अंदर से काम करवा भी सकते हो इंटीरियर का, बाहर से थोड़ा पैसा लगाकर पांच सात हजार रुपए, थोड़ी अच्छी हो जाएगी। तो यहां पर आपकी वो वैल्यू फॉर मनी कार निकल कर आ जाएगी, क्योंकि उसकी रीसेल भी बहुत तगड़ी हो जाती है। आप 9 लाख रुपए लगाकर, 9.5 लाख रुपए लगाकर बड़ी कार घर पे ले आते हो कॉम्पैक्ट एसयूवी, तो कल को रिटर्न भी ज्यादा अच्छा देके जाएगी, माइलेज भी ठीक ठाक मिल जाती है। 1500 सीसी का इंजन है जो भाई आपका 10 साल आराम से ऐसी खुशी निकाल देगा, सस्पेंशन बहुत तगड़े हो जाते हैं उसके। तो ये सारे इसकी यूनिक सेलिंग पॉइंट हो जाते हैं। तो यहां पर किसको ब्रेजा लेनी चाहिए? जिनको ये सारे फायदे चाहिए, क्योंकि इस रेंज में देखो आपको सनरूफ नहीं मिलेगी, फिर आपको कोई वायरलेस चार्जिंग नहीं मिलेगा, आपको कोई मेजर अच्छे फीचर्स नहीं मिलेंगे, पर आपको एक ऐसी कार मिलेगी जो आपको टेंशन फ्री रखेगी, जिसका खर्चा भी कम होगा आपको, you know service वगैरह का और पार्ट्स वगैरह का। अगर आपको कोई ऐसी कार चाहिए थी जो दिखने में बहुत ही फ्यूचरिस्टिक लगती हो, आप टाटा की कार लेना चाहते हो, बड़ी कार लेना चाहते हो, टर्बो इंजन वाली कार लेना चाहते हो, तो वहां पे आप नेक्सॉन की तरफ जा सकते हो। बेस मॉडल आपको मिल जाएगा 10 लाख की रेंज में अगर मैं बात करूं यहाँ पे, तो काफी अच्छी चीजें मिलेंगी आपको बेस मॉडल से। बूट स्पेस बहुत अच्छा है, ग्राउंड क्लियरेंस बहुत अच्छी है, बिल्ड क्वालिटी 5 स्टार है, ग्लोबल एनकैप, मजबूती भरपूर है, पावर बहुत अच्छी पावर है, हल्के से टर्बो लैग मारेगी हिल पे या शहर में, वो भी अगर आपको उतनी नॉलेज नहीं है इंजन की तो शायद आपको पता ना चले, उस केस में आप उस तरफ जा सकते हो। बहुत अच्छी कार है नेक्सॉन भी। XUV300 का वेट किसे करना है? जिसको पावर भी पूरी चाहिए, जिसको सेफ्टी भी पूरी चाहिए, जिसको लुक्स भी अच्छे चाहिए, जिसको इंटीरियर भी ठीक ठाक चाहिए, पर उसको बूट स्पेस और ग्राउंड क्लियरेंस से मतलब नहीं है, वो बंदा जाएगा XUV300 की तरफ 10 लाख रुपए के अंदर, क्योंकि आपको उसका बेस मॉडल मिल जाएगा। तो यहां पर अगर आप देखोगे तो अलग अलग लोगों के हिसाब से मैंने सजेस्ट करा है, जो कि कई बार मुझे क्वेश्चन आता है कि किसको लेनी चाहिए या फिर नहीं लेनी चाहिए। अब बात कर लेते हैं दो अलग प्लेयर्स की, जो हो जाते हैं Hyundai की वेन्यू और सोनेट। देखो वेन्यू यूरो एनकैप से 4 स्टार रेटेड कार है, ठीक है। यहां पर अगर हम सेफ्टी की बात करें तो बिल्ड ठीक ठाक है वेन्यू की। वेन्यू हल्की सी आपको छोटी लग सकती है साइज में, लेग रूम वगैरह हल्का सा कम लग सकता है अगर आप उसको नेक्सॉन, XUV या ब्रेजा से कंपेयर करते हो तो। तो पर वेन्यू उनको लेनी चाहिए जिनको सब कुछ थोड़ा थोड़ा चाहिए, लुक्स भी अच्छे चाहिए, बिल्ड क्वालिटी ठीक ठाक चाहिए, अंदर से इंटीरियर भी अच्छे चाहिए, इंजन भी स्मूथ चाहिए। तो ये आपको सब कुछ थोड़ा थोड़ा दे रही है, तो इसलिए इन्होंने क्या करा, स्पेस हल्का सा मार लिया। जो कार की विड्थ होती है, जो कार की लंबाई चौड़ाई होती है, उसको थोड़ा सा श्रिंक कर लिया, वहां पर खेल गए, पता नहीं क्यों खेल गए भगवान जाने। अब बात करते हैं सोनेट की। सोनेट किसको लेनी है 10 लाख रुपए लगा के? जिसको सिर्फ और सिर्फ लुक्स चाहिए, बढ़िया कार, अच्छे इंटीरियर, स्मूथ इंजन चाहिए, पर वो बिल्ड क्वालिटी से कॉम्प्रोमाइज करने के लिए तैयार है, सेफ्टी से थोड़ा सा कॉम्प्रोमाइज करने के लिए तैयार है, उसके लिए सोनेट है। सोनेट का engine one of the smoothest side हो जाता है, लाइक सेम ही मान लो, आई मीन सोनेट हो गया या फिर अपनी वेन्यू हो गई, दोनों Hyundai का इंजन आ जाता है, किया Hyundai तो एक ही चीज है। तो यहाँ पर इंजन अच्छा हो गया, सॉफ्टनेस हो गई, आपके इंटीरियर बहुत प्यारे हो गए, कार की लुक्स बहुत प्यारी हो गई, बूट स्पेस बहुत प्यारा हो गया, ग्राउंड क्लियरेंस बहुत प्यारी हो गई। कहाँ पे पिसोगे? बिल्ड क्वालिटी में। ड्राइविंग पे अपनी भरोसा है, ट्रस्ट करते हो तो भाई आंख बंद करके सोनेट भी ले सकते हो। सो आई थिंक यहाँ पे मैंने मेजर कार्स को कंपेयर कर लिया है कि 10 लाख के अंदर आपको टॉप नोच कार्स कौन सी लेनी चाहिए। यहाँ पर मैंने सारी कार्स के बारे में बता दिया है।
और कुछ जानना हो तो हमारे चैनल पे और भी वीडियोस है, उसको जाके चेकआउट कर लो। मिलते हैं किसी और दिन, बाय बाय, टेक केयर।